स्टूडेंट्स, आज हम बात करने जा रहे हैं इस वीडियो में medial ligament anatomy के बारे में। इस वीडियो को इसलिए शूट किया गया है ताकि आप अच्छे से इसके बारे में समझ सकें, लोकेशन का पता कर सकें। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए। अच्छे से देखिए और समझने की कोशिश करें। बिल्कुल आसान होता है इसे समझना। एक बार समझ आ गया तो कभी नहीं भूल पाओगे। सबसे पहला lateral ligament, medial ligament, medial ligament, patella bone. आपने स्ट्रक्चर के बारे में देखा, हम आगे इसको काटना भी बताएंगे कि किस प्रकार से काटा जा सकता है। ये लेटरल लिगामेंट होता है जो पशु की राइट साइड में होता है, और ये जो लेग है ये पशु की राइट लेग है। इसके बाद medial ligament, ये patellar bone के, उसके बाद लेटरल लिगामेंट, इसी लिगामेंट को काटा जाता है। लेटरल लिगामेंट patellar bone के ऊपर से आने वाले लिगामेंट को medial ligament बोला जाता है। इन सभी लिगामेंट के बीच कम से कम एक से डेढ़ इंच का डिफरेंस होता है। अगर आप एक से डेढ़ मंथ अपने पशुओं पे एक्सपेरिमेंट करते हैं तो आप जल्दी से जल्दी फील करना सीख जाएंगे। इतना मुश्किल काम नहीं है, फील कर सकते हैं इसको। और सर्जिकल ब्लेड के साथ इसे काट दिया जाता है। इस वीडियो में सिर्फ आपको एनाटॉमी स्ट्रक्चर के बारे में बताया गया है। अगर मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक अवश्य करें, क्योंकि इसके बाद MPD पर तीन से चार वीडियो और आने वाली है, यानी कि फुल कोर्स। बने रहिए Rahul veterinary.